हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम, जय श्री महाकाल। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करती हूँ ईश्वर से कि आपकी सारी मनोकामनाएं जल्द पूरी करें। तो देखिए दोस्तों, आज की वीडियो बहुत अच्छी है। आज हम आपको बताएंगे कि आप पर कौन सी शक्ति का हाथ है जो आपकी हर इच्छा पूरी करेगी। चलिए, अब आपको तीन मूर्ति दिखाई दे रही होगी देवी माँ की, तो जल्दी से एक मूर्ति चूज कर लीजिए जो भी आपको अपनी ओर आकर्षित करे, जो भी आपकी इष्ट हो, जिसे भी आप मानते हो, उस देवी की पिक को आप चूज़ कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे कि माता रानी का क्या संकेत है आपके लिए, क्या कुछ आशीर्वाद है माता रानी का और वो क्या कहना चाहती हैं आपसे। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। कमेंट सेक्शन में अपने माइंड के डाउट्स जरूर लिखिएगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा। साथ ही वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। स्क्रीन पर आपको तीन मूर्ति दिखाई दे रही होगी। माँ काली की फर्स्ट मूर्ति है, सेकंड देखिए आपको फिर आ, माता रानी की मूर्ति दिखाई दे रही होगी, थर्ड नंबर पर फिर माँ काली की मूर्ति आपको दिखाई दे रही होगी। तो इन तीनों मूर्तियों में से जो भी मूर्ति आपको पसंद आ रही है माता रानी की, जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, उस मूर्ति को आप पसंद करें, चूज़ करें, उसके बाद देवी से प्रार्थना करें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करें। फर्स्ट नंबर की मूर्ति जिस किसी ने भी चूज़ करी है उनके लिए हम बस यही कहना चाहेंगे कि माता रानी का पूरा पूरा आशीर्वाद आपके ऊपर प्राप्त है, क्योंकि जो आपका कोमल स्वभाव है, जो आपका नरम स्वभाव है, जो आपका कोमल दिल है, वो आपको माता रानी की ओर खींचता है और माता रानी का आपसे एक अलग कनेक्शन बनाता है। देखिए, पैसों से संबंधित कुछ योजना आपकी ठीक से बन नहीं रही है, जिस वजह से खर्चों पर नियंत्रण नहीं हो पा रहा है। पारिवारिक बातों पर ध्यान अधिक ना रहने से थोड़ी नाराज़गी परिवार वालों की भी आपके तरफ है। लोगों के साथ समझौता करके परिस्थिति को बदलने की कोशिश करें। माता रानी का पूरा आशीर्वाद आपके ऊपर है, आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि माता जिस शक्ति को आप मान रहे हैं, जिस देवी को आप मान रहे हैं, वो देवी पूरी तरह से आपके साथ में है, हर जगह, हर पल, हर वक्त। क्योंकि आपका सच्चा रास्ता, आपकी सच्चाई और आपका हर वक्त ईमानदार रहना माता रानी को बहुत प्रिय है। आप माता रानी के सबसे प्रिय और सबसे सच्चे भक्त हैं। आपकी भक्ति से माता इतनी प्रसन्न है कि वो हर जगह आपको सचेत करती रहती है, आपके साथ खड़ी रहती है। देवी माँ का आपके ऊपर पूरा आशीर्वाद प्राप्त है। आपके घर माँ लक्ष्मी, माता रानी का नन्ही गुड़िया के रूप में जन्म भी लिया है माता रानी ने। तो जो भी बालिका आपके घर पर है, चाहे वो आपके पड़ोस में हो या आपके पास में हो या आपके घर में कोई बालिका है, तो उनका आप पूजन करें। जब भी नवरात्रि की अष्टमी नवमी जो भी तिथि पड़ती है जिस पे आप अपने कुलदेवी की पूजा करते हैं, तो उस समय उन नन्ही बालिका की भी आपको पूजा करनी चाहिए। जो माता रानी ने आपके घर में जन्म लिया है उनकी आपको कभी भी उस नन्ही बालिका को भले ही प्यार से, देखिए अधिकतर घर के बड़े बुजुर्गों की आदत रहती है कि वो प्यार से बालिका को अपशब्द तो नहीं कह सकते, पर हाँ बोलते हैं, कुछ गांव की आदतें रहती हैं पहले की, तो नहीं बोलना चाहिए। नन्ही बालिका है, अगर आप प्यार से भी बोल रहे हैं तो अच्छे शब्दों का चयन करके बोले। कभी भी बालिका का पूजन करें। जब भी आप कहीं भी शुभ कार्य करने जा रहे हैं तो बालिका के दर्शन करके जाएं, उनके पैरों का वंदन करके जाएं। और साथ में बालिका आपके घर में हमेशा खुश रहनी चाहिए, कभी भी चिड़चिड़ी, रोती हुई या फिर डरी हुई नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि जिस घर की बेटी और बहू खुश रहती हैं उस घर माँ का आगमन विराजमान हमेशा माँ बनी रहती है, हमेशा उस घर में विराजित रहती है और माँ का आशीर्वाद हमेशा उस घर पे बना रहता है। तो इसलिए कोशिश हमेशा यही करिएगा कि कभी भी आपके घर की बहू या बेटी नाराज़ ना हो, हमेशा खुश हो। अगर दोनों में से एक भी नाराज़ रहती है, दुखी रहती है, तो आपके घर में सुख संपदा नहीं बनी रहती है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं सेकंड नंबर की। सेकंड नंबर जिस किसी ने भी चूज़ करा है, यानी कि सेकंड नंबर की माता रानी जिस किसी ने चूज़ करी है, तो माता रानी आपसे बहुत खुश है, बहुत प्रसन्न है। आपका जो खुश मिजाज जो स्वभाव है, आप हमेशा खुश रहते हैं, आप हमेशा सबको हंसाते हैं, सबसे बातचीत करते हैं, धर्म के लिए आप हमेशा आगे रहते हैं, आप हमेशा पूजा पाठ में आगे रहते हैं, दान पुण्य में आगे रहते हैं, मंदिर जाने या कथा सुनने के नाम पर आप हमेशा आगे रहते हैं। हर वक्त आप धर्म के प्रति अपने आप को समर्पित रखते हैं और यही कारण है कि माता रानी आपसे प्रसन्न है। और माता रानी की एक दिन ऐसी कृपा होने वाली है दोस्तों, माँ खुद चलकर आपके घर आने वाली, यानी कि नन्हे मेहमान के रूप में, नन्ही बच्ची के रूप में आपके घर पर बहुत जल्द एक किलकारी गूंजने वाली है। माँ देवी, जो जिस भी देवी को आप इष्ट मानते हैं, जिस भी देवी को आप शक्ति को मानते हैं, वो शक्ति आपके घर में बहुत जल्दी पधारने वाली है। तो दिल से उनका स्वागत करें और साथ ही यह भी ध्यान रखें कि अगर आपके घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम आयोजित होने वाला है तो माता रानी बहू के रूप में भी आपके घर में पधार सकती है। ज़रूरी नहीं कि माँ सिर्फ बच्ची के रूप में ही हो सकता है, माँ आपके घर में मांगलिक कार्यक्रम या बहू के रूप में भी आ सकती हैं। बहुत जल्द किसी की शादी तय होने वाली है। साथ ही यह भी जान ले दोस्तों कि माता रानी का जो आशीर्वाद आपके ऊपर प्राप्त है, जो इष्ट माता का आपको प्राप्त है, वो करोड़ों में किसी एक को प्राप्त होता है। कहीं ना कहीं आपको माँ की सेवा करनी चाहिए। माता का आशीर्वाद अगर आपको प्राप्त करना है तो किसी गरीब महिला को सोलह श्रृंगार आप दान कर सकते हैं। एक साड़ी, और जो भी आपका, जो भी आप श्रृंगार करते हैं, जिस भी चीज़ से आप श्रृंगार करते हैं, बिछुड़ी, पायल, मांग भरने का जो सिंदूर आता है वो, चूड़ी, जो भी चीज़ से आप श्रृंगार करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको दान करनी चाहिए। जितना ज़्यादा आप दान करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहता है और माता रानी भी प्रसन्न होती हैं। तो देखिए दोस्तों, माता रानी का तो आशीर्वाद आपके ऊपर प्राप्त है, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कभी भी किसी महिला का या बच्ची का अपमान ना करें, हमेशा सबके साथ अच्छे से रहें, सबको खुश रखें, तो माता रानी आपसे प्रसन्न रहेगी। चलिए अब थर्ड नंबर की बात करें, जिस किसने भी थर्ड नंबर चूज़ करा है, थर्ड नंबर की माता रानी को जिसने चूज़ करा है, तो बता दें कि माँ कालका का आपके ऊपर बहुत बड़ा आशीर्वाद प्राप्त है। देवी माँ आपसे बहुत खुश हैं क्योंकि आप शिव जी के भी भक्त हैं। शिव जी के जो भक्त रहते हैं, माँ काली हमेशा उनसे खुश रहती है। और कल शिवरात्रि भी है, तो कोशिश करिएगा दोस्तों कि हर शिवरात्रि के दिन ही नहीं, जब भी आपको मौका मिले, जब भी आप मंदिर जाएं, शिव जी को जल जरूर जरूर चढ़ाएं, क्योंकि माँ का आपके ऊपर आशीर्वाद प्राप्त है। और माँ का आशीर्वाद अगर प्राप्त है और आप शिव जी के ऊपर अगर जल चढ़ा रहे हैं या शिव जी की पूजा उपासना कर रहे हैं, तो माता रानी और खुश होती हैं। इसी के साथ दोस्तों, जो आपका नर्म स्वभाव है, जो महिलाओं का आप सम्मान करते हैं, स्त्रियों का सम्मान करते हैं, आप सबकी दया भाव बहुत है आपके अंदर, आप जल्दी से आपको किसी पर भी दया आ जाती है, बहुत जल्दी आप किसी की भी बातों में आ जाते हैं, एकदम से आप सोचते भी नहीं और किसी पर भी विश्वास कर लेते हैं। जो है आपका भोलापन है, जो आपका एक कोमल हृदय है, यही माँ को बहुत पसंद है। आपकी वाणी थोड़ी सी गुस्से में कठोर जरूर हो जाती है, लेकिन आपकी वाणी से जो लोगों को खुशी मिलती है, आपके बोल से जो लोगों को खुशी मिलती है, आप जो दिखाते हैं कि मैं हर वक्त तेरे साथ हूँ, हर पल तेरे साथ हूँ, जब भी तुझे मेरी ज़रूरत पड़े तू ज़रूर बता देना। तो जो ये बोलते हैं आप लोगों से, आपके दोस्तों से, आपके परिवार वालों से, आपके मित्रों से, ये माता रानी को ये शब्द बहुत अच्छे लगते हैं। साथ ही देवी माँ की जब भी आप पूजा उपासना करते हैं तब आप मूर्ति को ध्यान से देखेगा, माता रानी की एक स्माइल आपको दिखाई देगी, क्योंकि जब भी आप पूजा उपासना करते हैं ना, आप घबराते हैं, दिल में डरते हैं आप कि कहीं आपसे कोई गलती ना हो जाए। बस आपका यही भोला स्वभाव देख के माता रानी हमेशा अपने चेहरे पर स्माइल रखती है और आपको खुश हो, आपकी खुशी को अंदर से जो आपका डर है, जो खुशी है माता रानी की पूजा करने की, वो माता देखकर बहुत प्रसन्न होती है। यही कारण है कि माता रानी आपके भोले स्वभाव से बहुत खुश है और माता का पूरा पूरा आशीर्वाद आपको प्राप्त है। देवी माँ हर वक्त आपके साथ है और बहुत जल्द देवी माँ आपके घर में विराजमान होने वाली है। देवी माँ आपके घर चार रास, चार तरह से आ सकती हैं। सबसे पहले नन्हे मेहमान के रूप में, नन्ही कोई बच्चा आपके घर में जन्म लेने वाला हो सकता हो, उस रूप में माता रानी आए। कोई मांगलिक कार्यक्रम आपके घर में आयोजित होने वाला हो तो बहू के रूप में माता रानी आ सकती है। थर्ड, कोई पड़ोस की कन्या कहीं जन्म ली है, अगर पड़ोस में भी कोई कन्या ने जन्म लिया है तो उस कन्या के भी अगर कदम आप अपने घर में थोड़ी सी देर के लिए भी अगर लेकर आएंगे तो वो भी एक माता रानी आपके घर में विराजित हो जाएगी। इसी के साथ दोस्तों एक चीज़ और बता दें, कोई मूर्ति अगर आप लाना चाहते हैं, छोटी से छोटी मूर्ति भी अपने इष्ट की, अपने उन देवी की जिनको आप मानते हैं, जिस शक्ति को आप मानते हैं, तो वह उससे भी माता रानी बहुत जल्दी आपके घर में विराजित होने वाली है। यानी कि कोई सपना है आपका जो बहुत जल्दी पूरा होने वाला है, कोई कामना है, कोई मनोकामना जो बहुत दिनों से इच्छा है आपकी, वो भी बहुत जल्द पूरी होने वाली है। तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको कैसे लगी, पसंद आई हो लाइक करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में जय माता दी जरूर लिखें। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।